दोस्तों, एक गाँव में चमन नाम का एक व्यक्ति रहता था। पिछले कुछ दिनों से उसके खेत में एक नाग नागिन का जोड़ा चक्कर लगा रहा था। एक बार भरी दोपहर में चमन अपने खेत में फावड़े से काम कर रहा था। वहीं वो नाग नागिन एक दूसरे से बिछड़ गए और नाग अकेले नागिन को ढूँढने लगा। चमन फावड़े से खेत में काम कर रहा था और अचानक से उसके फावड़े के नीचे नाग का सर आकर कट गया। ये देखकर चमन ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा और वो अपने घर की ओर भाग गया। उसकी पत्नी उसे ऐसे देखकर पूछती है कि क्या हो गया? तब वो बताता है कि खेत में एक नाग मेरे फावड़े के नीचे आ गया और उसका सर कट गया। परंतु उसकी पत्नी कहती है कि खेत में तो अक्सर ये सब कुछ होता रहता है, आप फ़िक्र ना करें। और चमन खाना खाकर सो गया। लेकिन दोस्तों, वो उस नाग की नागिन ने अपने नाग की आँखों में कातिल का चेहरा देख लिया था। तभी रात को वो नागिन खिड़की से आती है और चमन को डस कर नाग का बदला पूरा करती है। तो दोस्तों, घटना पसंद आई हो तो कमेंट्स में ज़रूर लिखें। हर हर महादेव।